Hello students, welcome to roots of economics. इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या डिफरेंस होता है हमारा Nominal GDP और Real GDP के बीच में। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जीडीपी का मतलब क्या होता है। G D P stands for gross domestic product. Meaning क्या है? It shows the value of total goods and services. जितनी भी आपकी कंट्री में टोटल गुड्स और सर्विसेज बनी हैं उसकी हम क्या निकालेंगे? वैल्यू निकालेंगे। क्या टाइम पीरियड लेंगे? जनरली डेफिनेशन में हम लिखते हैं during a given period of time. तो हम पूरे साल भर की जीडीपी निकालते हैं और साल को हम चार क्वार्टर्स में डिवाइड करते हैं। हर क्वार्टर की जीडीपी निकलती है, फिर हम एवरेज निकालते हैं और पूरे साल भर की जीडीपी निकाल देते हैं। So this is the meaning called G D P. Formula क्या है जीडीपी निकालने का? तो हम कंसिडर करते हैं प्राइस और हम लेते हैं गुड्स एंड सर्विसेज, इसको करते हैं हम मल्टीप्लाई और इसका हम ले लेते हैं sum. This is a symbol that we use for aggregation, sum निकालने के लिए। तो price into goods and services और उसका हम कर देंगे सम। सम करने की क्यों ज़रूरत है? क्योंकि सिर्फ एक गुड नहीं है, बहुत सारे गुड्स हैं, बहुत सारी सर्विसेज हैं, उनके अलग अलग प्राइजेस हैं, ठीक है। तो उनको हम मल्टीप्लाई करते हैं और उनका हम सम निकाल लेते हैं। तो ये तो मीनिंग हो गया आपका बेसिक जीडीपी का। अब बात ये आती है कि जैसा हमने देखा कि प्राइस इनटू हमें क्वांटिटी करना है, तो हम कौन सा प्राइस लें? तो यहाँ पर प्राइस लेने की दो ऑप्शंस हैं। या तो आप करंट प्राइस ले सकते हो जिसको हम कहते हैं प्रिवेलिंग प्राइस, जो कि अभी एट प्रेजेंट आपकी कंट्री में प्राइस लेवल चल रहा है। और दूसरा ऑप्शन आपके पास होता है कांस्टेंट प्राइस। कांस्टेंट प्राइस का मतलब है कि आप पुराना कोई ऐसा ईयर चूज़ कर लो जिसको हम बेस ईयर बोलते हैं। बेस ईयर एक ऐसा ईयर होता है जब ना तो बहुत ज़्यादा बूम था ना तो बहुत ज़्यादा रिसेशन था, एक नॉर्मल ईयर था, उसको हम कंसिडर कर लेते हैं कांस्टेंट प्राइस। क्लियर? तो अभी एट प्रेजेंट इंडिया में जीडीपी निकालने के लिए कौन सा बेस ईयर हम यूज़ करते हैं, ये आप मुझे चेक करके कॉमेंट्स करना। तो यहाँ पे अब बात आती है दो प्राइस की, तो उन्हीं प्राइजेस के अकॉर्डिंगली हम जीडीपी को डिवाइड कर सकते हैं। जब हम लेते हैं करंट प्राइस तो हमारी जीडीपी निकल कर आती है nominal GDP, and when we take constant price तो हमारी जो जीडीपी निकल कर आती है that is called as real G D P. ठीक है, अब इसको डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले हम करेंगे nominal GDP. Nominal GDP में जैसे हमने देखा कि हम करंट प्राइस को डील करते हैं या आप प्रिवेलिंग प्राइस कह सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक टेबल बनाया है आपको समझाने के लिए। यहाँ पे हमने ईयर लिया है टू थाउजेंड वन टू और फिर हमने लिया है दस साल के बाद दो हज़ार ग्यारह बारह। यहाँ पे कुछ गुड्स हैं, that means commodities X Y Z, same commodities X Y Z. Two thousand one two में एक्स कमोडिटी आपने कितनी प्रोड्यूस करी थी? ट्वेंटी। वाई कितनी करी थी? हंड्रेड। और जेड कितनी करी थी? फाइव। और ये है उनके respective prices hundred, five, five hundred. That means twenty quantity produce करी थी एक्स की और एक्स का प्राइस कितना था? हंड्रेड। तो आपको प्राइस इंटू क्वांटिटी करना होता है, क्या निकालने के लिए? जीडीपी निकालने के लिए, which is nothing but the market value. तो आपका आंसर आ गया टू थाउजेंड। ऐसे ही आपने वाई का निकाला, ऐसे ही आपने जेड का निकाला। और फिर मैंने फॉर्मूले में बोला था कि आपको क्या कर देना है? सम।
ठीक है। तो सम क्या करेंगे, इन तीनों को हम ऐड कर देंगे, आंसर निकल कर आ गया आपका फाइव थाउजेंड। जब हम आते हैं टू थाउजेंड इलेवन ट्वेल्व में, यहाँ पे क्योंकि करंट Nominal GDP की बात कर रहे हैं तो हमें करंट प्राइस लेना है। तो इस टाइम पर जो प्राइस चल रहा होगा वो टू थाउजेंड वन टू के प्राइस से डिफरेंट होगा, तो हमें वही वाला प्राइस कंसिडर करना है। तो आप देखो यहाँ पे प्राइस अब है वन थाउजेंड, ट्वेंटी और सिक्सटीन हंड्रेड। दिख रहा है प्राइसेस कितना ज़्यादा इंक्रीज़ कर गया है। लेकिन जब आप क्वांटिटी देखोगे तो क्वांटिटी ट्वेंटी, हंड्रेड और फाइव सेम क्वांटिटी है। तो अब आपने करना है price into quantity, price into quantity और फाइनली इनका एग्रीगेशन करके आपने आंसर निकाल लिया थर्टी थाउजेंड। तो हम ये लास्ट वाली फिगर देखते हैं, this is G D P, five thousand G D P in which year two thousand one two and thirty thousand G D P in which year two thousand eleven twelve. अब आपको देखकर ही लग रहा होगा कि कुछ तो इसमें सही नहीं है। सही क्या नहीं है कि क्वांटिटी में तो कोई भी चेंज नहीं आया है, लेकिन अगर हम किसी को ये बताएंगे कि हमारी जीडीपी फाइव थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड हो गई है तो सुनने में तो ये लगेगा कि हमारी कंट्री ने ग्रो करा है, बट एक्चुअली में देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ हमारे प्राइजेज ही इंक्रीज़ करे हैं, क्वान्टिटी में तो कोई भी चेंज नहीं है। मीनिंग क्लियर हुआ Nominal GDP में? दिख रहा है यहाँ पे काफ़ी सारे मिस्टेक्स हैं। तो हमने क्या कंक्लूजन निकाली, Nominal GDP में ऐसा हो सकता है कि आपका रियल आउटपुट में कोई भी इंक्रीज ना आए। क्यों? क्योंकि आपका सिर्फ और सिर्फ प्राइस इंक्रीज कर रहा हो। तो क्या ये मेजर रिलायबल हुआ? आप बताओ क्या रिलायबल हुआ? नहीं, this is not the reliable measure to calculate G D P. क्या ये रिफ्लेक्ट करता है कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ में कोई चेंज आया है? कर सकता है, नहीं भी कर सकता। हमारे प्रेजेंट एग्जाम्पल में तो नहीं कर रहा, सिर्फ प्राइजेज इंक्रीज कर रहे हैं, तो यहाँ पे भी हमारा आंसर नो हो गया। तो ये वीकनेसेस थी हमारी Nominal GDP की। नेक्स्ट हम Real GDP को करते हैं इन डिटेल। Real GDP में आप कौन सा प्राइस कंसिडर करते हो? Constant price, also known as the base year price. Again same year लिए हैं, सेम कमोडिटीज़ ली हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्वांटिटी देखो, फर्स्ट वाला जो है ना ये तो पूरा सेम बनाया है, ट्वेंटी, हंड्रेड, फाइव, उसके रिस्पेक्टिव प्राइसेस। ये हमारी जीडीपी निकल कर आ गई कितनी, five thousand. Two thousand eleven twelve में अब आपको क्या करना है, क्योंकि हमारा Real GDP है, हमें प्राइस को कांस्टेंट रखना है, तो हमने कौन सा बेस ईयर लिया, टू थाउजेंड इलेवन ट्वेल्व को ही बेस ईयर ले लिया। जो प्राइस तब चल रहे थे उन्हीं प्राइस को हम एज it is नीचे कॉपी करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्वांटिटी देखो, क्वांटिटी हुई thirty for X, two hundred for Y and ten for Z, और हमारा फाइनल एग्रीगेट करके आंसर निकल कर आया नाइन थाउजेंड। तो हमारी जीडीपी फाइव थाउजेंड से इंक्रीज़ कितनी हो रही है, नाइन थाउजेंड। अब आपको क्या लगता है कि क्या ये इंक्रीज़ बताना जस्टिफाइड है? Yes definitely. यहाँ पे क्योंकि आपने प्राइस को चेंज नहीं करा, ये फाइव थाउजेंड से नाइन थाउजेंड का जो इंक्रीज़ आया है वो क्लियरली कहाँ से आया है, आपकी क्वांटिटी के चेंज होने की वजह से। तो ये एक अच्छा मेजर है, ठीक है। तो हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं Real GDP के लिए कि ये एक्चुअली में दिखाता है कि हमारा रियल आउटपुट कितना इंक्रीज़ करा है, जिसकी वजह से हमारा टोटल मार्केट वैल्यू कितनी इंक्रीज़ कर जाती है। देखा ना, नाइन थाउजेंड तक इंक्रीज़ कर गई।
Then यहाँ पे प्राइजेज हमारे कांस्टेंट होते हैं, ठीक है, तो इसी वजह से क्या ये कॉन्सेप्ट रिलायबल है? Yes, definitely this is more reliable as compare to the nominal G D P. क्या ये इकोनॉमिक ग्रोथ के चेंज को रिफ्लेक्ट करता है? येस, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कितनी क्वांटिटी बढ़ी, प्राइजेस तो हमारे कांस्टेंट है, तो हमारा जो टोटल मार्केट वैल्यू में कोई भी चेंज आएगा, यहाँ पे फाइव थाउजेंड से नाइन थाउजेंड किस वजह से आया होगा? डेफिनेटली क्वांटिटी के बढ़ने की वजह से। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं that nominal G D P से ज़्यादा अच्छा कौन सा है हमारा? Real GDP, ठीक है। नेक्स्ट आता है कंक्लूजन कि कौन सा हमारा बेटर है। जैसे कि हम बता ही दिया है कि real G D P is better over the nominal G D P. क्या क्या पॉइंट्स हमने डिस्कस करे हैं कि Real GDP दिखाती है एक्चुअल पिक्चर, इसीलिए इसका नाम क्या है? रियल, क्योंकि ये रियलिटी दिखा रही है, ऐसे आप याद कर सकते हो। दूसरा, it helps in determining the increase production which shows actual economic growth. Real G D P actually में दिखाता है कि कितनी प्रोडक्शन लेवल बढ़ी है, जिसकी वजह से इकोनॉमी की इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ती हुई दिखती है। थर्ड आपका है it helps in making international comparison. अब मान लो कि आपको अपनी कंट्री को कंपेयर करना है किसी और कंट्री के साथ और आपकी कंट्री की जीडीपी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई दिख रही है, लेकिन उसमें बढ़ने का रीज़न सिर्फ प्राइस है, तो वो तो गलत कंपैरिजन होगा। लेकिन Real GDP में क्योंकि हम प्राइसेस को कांस्टेंट रखते हैं तो इंटरनेशनल कंपैरिजन करना ईजी हो जाता है। जनरली ज़्यादातर कंट्रीज़ किसको फॉलो करती हैं? Real GDP को, ताकि इंटरनेशनल कंपैरिजन करना ईजी हो जाए related to economic performance. Last आपका है आपको अपनी खुद की कंट्री के लिए ईयरली कंपैरिजन करना है, किस ईयर में ज़्यादा प्रोडक्शन हुई, किस ईयर में कम हुई, तो बेटर है कि आप प्राइस को क्या रखो, कांस्टेंट रखो, ताकि आपको ये दिख सके कि आपका गुड्स एंड सर्विसेज की ग्रोथ में कितना चेंज आया है। और ये कौन करेगा? सिर्फ और सिर्फ real G D P. So with this we have done the entire topic of nominal G D P and the real G D P.